Hi everyone, welcome back आपके अपने YouTube channel Ask Your Gynaecologist पे। वेल, बच्चे जितने क्यूट होते हैं, जितने प्यारे होते हैं, उतने ही नाजुक भी होते हैं। हमको पता है उनकी इम्यूनिटी इतनी कम होती है कि बहुत जल्दी बीमार पड़ते हैं और कई बार बीमारी का कारण पेरेंट्स होते हैं। लापरवाही की वजह से कई बार बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा ख़राब उनकी कंडीशन हो जाती है। या तो इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक से दूध नहीं पिलाया, बर्पिंग नहीं करी, बच्चा एस्पिरेट कर गया, या बच्चे को ठीक से उड़ाया नहीं, बच्चे को ठंड लग गई, चेस्ट इन्फेक्शन हो गया, बच्चे का ट्रीटमेंट सही से नहीं कराया, बच्चे के साथ सोते सोते उसके ऊपर सो गए तो बच्चे की नाक दब गई, बच्चा उल्टा हो गया उसकी नाक दब गई। कितने सारे किस्से हमने सुने हैं। बच्चा पानी में नहाते नहाते कई बार ड्राउन हो जाता है। तो you have to be very careful. तो इस तरह की अनहोनी घटनाएं I hope किसी के घर में ना हो, क्योंकि बहुत दुखदाई घटनाएं होती हैं और हमको बस केयरफुल रहना है कि बच्चे का ध्यान कैसे रखना है। आज की वीडियो में क्योंकि अब ठंड आ रही है, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, चार महीने ठंड के होते हैं। Rajasthan में बहुत ज़्यादा ठंड नहीं पड़ती है, बट फिर भी इस बार सुन रहे हैं कि बहुत तेज़ ठंड आने वाली है। तो बच्चा तो हमारा छोटा सा है, कमज़ोर सा है ना, कमज़ोर नहीं है तो वो भी अभी छोटा ही है, चलो हेल्दी भी है तो भी इम्यून सिस्टम तो उसका कमज़ोर ही है। तो बेसिकली आपको क्या ध्यान रखना है ठंड के मौसम में, पहली बात तो बच्चे को क्या पहना रहे हो उसका ध्यान रखो। आप एक मोटी जैकेट ना पहन के उसको लेयर्स ऑफ कपड़े पहनाओ। आप खुद भी जैसे एडल्ट हो, आपको जब बहुत ज़्यादा बाहर ठंड है, एक जैकेट से आपकी ठंड नहीं जाएगी। उसी जैकेट को अगर आप पतले पतले तीन कपड़ों में पहन लो, यानी कि उतनी मोटी जैकेट है उसकी जगह आप तीन पतले पतले कपड़ों की लेयर्स पहन लो, तो हर लेयर के बीच में हवा आ जाती है, एयर आ जाती है, तो वो कुशनिंग ज़्यादा होती है रादर देन एक जैकेट पहनना। वही बच्चे के साथ करना है। मोटा कपड़ा, मोटी जैकेट पहनाने से वो अनकंफर्टेबल हो जाएगा, ना इतनी ठंड जाएगी, क्योंकि उसकी स्किन और उसके जैकेट के बीच में बस एक सिंगल लेयर ऑफ एयर होगी। अगर आप उसको लेयरिंग करोगे, एक बनियान पहना दी, उसको ऊपर एक पतला सा और कॉटन का कपड़ा, फिर एक और पतला सा कपड़ा, इस तरह से लेयरिंग करोगे तो बीच बीच में हवा की लेयर आती रहेगी, तो उसके लिए वो इतना मोटा गद्देदार कपड़ा हो जाएगा। तो आपको लेयरिंग करनी है कपड़ों की। तो जितने कपड़े आप खुद पहन रहे हैं ठंड बचाने के लिए, बच्चे को उससे एक लेयर ज़्यादा पहनाएं। सेकेंडली, अगर ज़्यादा ठंड नहीं है और आपको लग रहा है नहीं मैं तो ज़्यादा पहना के रखूंगी, तो वो भी नुकसान है, क्योंकि बच्चे को बहुत ज़्यादा पसीना आएगा, पसीने से चेस्ट गीली रहेगी, वहाँ से उसको और ज़्यादा ठंड लग सकती है। मैं जैसे कमरे में कई बार जाती हूँ डिलीवरी के बाद पेशेंट से मिलने, तो बच्चे को इतनी बुरी तरह उन्होंने लपेटा होता है, बच्चे का मुंह तक ढका हुआ होता है। मैं हमेशा उसको ऊपर निकालती हूँ, कपड़े को निकालती हूँ कि बच्चे को सांस तो लेने दो, इतना भी नहीं पहनाना है कि बच्चा पसीने में तर हो जाए, और थोड़ा सा ज़्यादा पहना के रखना है एज कम्पेयर टू आप कितना पहन रहे हैं। अगर आप बच्चे को उड़ा भी रहे हो तो बेसिकली बच्चे के कौन से पार्ट्स आपको कवर रखने हैं। आपको पता है हमारा बॉडी का सरफेस एरिया कहाँ ज़्यादा है। एक तो हमारे हाथ है ना, हाथ बांध के रखते हैं बच्चों के। सिमिलरली हमारे तलुए यानी कि सोल्स, पैर, हमको जब गर्मी लगती है तो हम रजाई के में से भी पैर अपने बाहर निकाल लेते हैं, क्योंकि तलुए ठंडे हो जाते हैं, वहाँ से हमको थोड़ी सी ठंडक मिल जाती है तो हमको बेटर फील होता है। सिमिलरली जब हमको ठंड ज़्यादा लगती है तो हम सॉक्स पहनते हैं। सॉक्स पहनने से क्या होता है, तलुए कवर्ड रहते हैं तो आपको बाकी बॉडी में इतनी ठंड नहीं जाती। ऐसे ही बच्चे का भी सरफेस एरिया इन सब एरिया से अंदर ठंड जाती है, तो इसको आप कवर रखें। बच्चे को सिर को कवर रखें, नहीं तो सिर से ठंड जा सकती है, उसके बाल अभी इतने नहीं है। और उसका चेस्ट कवर रखें, चेस्ट से अगर इन्फेक्शन चला गया तो उसको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो सकता है।
अब आप उसको ढक रहे हैं, आप उसको कपड़े पहना रहे हैं, ध्यान रखें उसके आसपास जो कपड़े हैं वो कंफर्टेबल हो, बच्चा सो पाए, वो चुभे ना, और एकदम सॉफ्ट एंड वार्म कपड़े हों, एकदम सॉफ्ट कोजी कपड़े, भले वो नए ना हो, वॉश करे हुए हों दो तीन बार, वो एकदम सॉफ्ट रहेंगे तो बच्चा आराम से सोएगा, उसको ठंड भी नहीं लगेगी। फिर आते हैं ventilation पे। बहुत सी माएँ बच्चे को पूरी तरह से बिल्कुल ढक देती हैं, सारी खिड़कियां बंद कर देती हैं, टेम्परेचर एकदम कोजी कर देती हैं, बट ये नहीं सोचते कि ventilation नहीं आएगा तो बच्चे को ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगा। तो भले कितनी भी ठंड हो, आप उसको लेयरिंग कर दो, आप उसको सॉफ्ट एंड कोजी रखो, आपको जितनी ठंड लग रही है उससे थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा कपड़ा बच्चे को पहना दो, बट ventilation मत बंद करो। एक ना एक खिड़की जरूर खुली रखो, एक इधर की एक इधर की, तो ventilation क्रॉस ventilation चलेगा तो बच्चे को फ्रेश एयर मिलेगी। एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है humidity. अगर humidity नहीं है, कमरा बहुत ज़्यादा ड्राई हो रहा है तो बच्चा बिल्कुल ड्राई हो जाएगा। कमरे के अंदर ventilation के साथ थोड़ा मॉइस्चर भी होना चाहिए। अगर एयर बहुत ज़्यादा ड्राई हो रही है तो आप ह्यूमिडिफायर यूज़ कर लो, जिससे थोड़ा सा मॉइस्चर एयर में रहेगा तो बच्चे की स्किन भी खराब नहीं होगी और बच्चे को थोड़ा सा मॉइस्चर भी सांस के थ्रू अंदर जाता रहेगा। अब आते हैं बच्चे की skincare. विंटर्स में अगर एयर में ड्राइनेस है, मॉइस्चर नहीं है, तो सिर्फ सांस में ही दिक्कत नहीं होगी, साथ में स्किन भी खराब होगी। तो बच्चे की स्किन में मॉइस्चराइजर लगाना बहुत ज़रूरी है। आप लोग तरह तरह की क्रीम्स यूज़ करते हैं, तरह तरह के मॉइस्चराइजर्स यूज़ करते हैं खुद के लिए, वो वाला ना लगा के बच्चे के जो मॉइस्चराइजर्स आते हैं जो बच्चे की स्किन के लिए बने हैं उनको यूज़ करें और मॉइस्चराइज जरूर करें। फिर आते हैं ठंड में बच्चों को नहलाना चाहिए कि नहीं। बहुत से पेरेंट्स डर के मारे बच्चों को नहलाते नहीं, ये सोच के कि ठंड लग जाएगी, तो सिर्फ स्पंजिंग कर देते हैं। स्पंजिंग आप करिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर ज़्यादा ठंड नहीं है तो आप ल्यूक वार्म वाटर ले लें। और ल्यूक वार्म वाटर भी बहुत ज़्यादा गर्म पानी से भी स्किन खराब होती है, बाल खराब होते हैं, ये आपको भी पता है। तो ठंड में आप उस हिसाब से बच्चे को नहलाएं कि कमरा गर्म रहे, आ, हीटर चल रहा हो, ब्लोअर चल रहा हो, बच्चे को आपने हाथों हाथ ल्यूक वार्म वाटर से नहलाया, जो प्रोडक्ट्स आप यूज़ कर रहे हैं वो स्किन के लिए हार्श ना हो, ड्राई ना करें, उसको हाथों हाथ नहला के उसका सिर और उसकी बॉडी अच्छे से पोंछ के ब्लोअर के आसपास बिठा दिया या लिटा दिया, जिससे कि उसको एकदम से छाती पे ठंड ना लगे। फिर आप उसको मॉइस्चराइज करके फटाफट कपड़े पहना दो। तो you have to be quick. आप बच्चे को गंदा ना रखें। अगर आप नहीं नहला पा रहे हैं तो आप भले स्पंजिंग भी करें, बट स्पंजिंग भी अच्छे से करें। ये नहीं कि बच्चे में स्मेल आ रही है, बच्चे को इन्फेक्शन हो जाए, दूध गिर रहा है, यूरिन पॉटी की स्मेल, ये सब बच्चे को नुकसान करेगी। Last but not the least, आपने सब चीज़ का ध्यान रख लिया, skincare कर ली, आपने उसको नहलाने का ध्यान रख लिया है कि आपने उसको ठंड नहीं लगने दी और बॉडी की स्मेल भी निकाल दी, आपने उसको ओढ़ा दिया, अच्छे से कपड़े पहना दिए, ventilation, आपने मॉइस्चराइजर, सबका ध्यान रख लिया। आपने अपनी breastfeed का ध्यान रखा कि नहीं? बच्चा छः महीने तक आपके breastfeed पे डिपेंडेंट है। पहली बात तो आपको पानी खूब पीना है, खूब हाइड्रेट रखना है खुद को, आप खूब छाछ पिएं, जूसेस पिएं, कोकोनट वाटर पिएं, उससे आपकी बॉडी में पानी रहेगा, डिहाइड्रेशन नहीं होगा, तो आपका दूध अच्छा बनेगा। जो आपका दूध है वो दो दो तीन तीन घंटे से बच्चे को पिलाना है। उस दूध के अंदर बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं, साथ में इम्यूनोग्लोबुलिन्स होते हैं जो बच्चे को बेसिकली इन्फेक्शन से लड़ने की शक्ति देते हैं। इसीलिए कहते हैं ना, शुरू का जो दो दिन का दूध होता है जो पानी की तरह आता है पीला पीला, वो बच्चे के लिए जरूरी होता है। उसको बोलते हैं कोलोस्ट्रम। उसमें बच्चे के लिए इन्फेक्शन से लड़ने की ताकत होती है क्योंकि उसके अंदर होते हैं इम्यूनोग्लोबुलिन्स। तो आप जितना दूध उसको पिलाएंगे, जितने अच्छे से खुद को आप डाइट और हाइड्रेटेड रखेंगे, उतना अच्छा दूध आएगा और बच्चे की इम्यूनिटी बढ़ेगी।
इम्यूनिटी बढ़ेगी तो बच्चा ऑब्वियसली सर्दी जुकाम खांसी से लड़ पाएगा, वायरल इन्फेक्शन से लड़ पाएगा। तो जितना आप बच्चे का ध्यान रखेंगे उतनी अच्छी उसकी इम्यूनिटी और उतना कम आपको प्रॉब्लम होगा ड्यूरिंग विंटर्स। सब कुछ करने के बावजूद भी अगर बच्चा बीमार पड़ रहा है तो प्लीज़ वीडियो ना सुने, जाइए पीडियाट्रिशियंस को दिखाइए, क्योंकि डॉक्टर्स हैं आपकी हेल्प करने के लिए। छोटे से बच्चे को इन्फेक्शन हो जाएगा तो बहुत मुश्किल हो जाएगी, इन्फेक्शन फैल सकता है, तो प्लीज़ जाके डॉक्टर से कंसल्ट करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करिए। मेरे से कंसल्ट करने के लिए आप इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर आप मेरी वेबसाइट पे जाके कंसल्टेशन बुक करा सकते हैं। कंसल्टेशन आपको दो दिन के अंदर मिल जाएगा। याद रखिएगा मैं gynaecologist हूँ, छोटी छोटी टिप्स आपको देती रहती हूँ बच्चे के बारे में, बट मैं पीडियाट्रिशियन नहीं हूँ। कोई मेजर प्रॉब्लम है तो पीडियाट्रिशियन से कंसल्ट करिए। Thank you very much.